कि यह यांची है स्ट्रेंट्स पिछनी विडियो में हमने वेर के साथ में harvest करके कुछ नई advobs बनाई ती आजकी वेडियो वीडियो के विडियो लिसंट में हम लोग hieradverb के साथ में कुछ नई proportion एड करके कुछ नई add wops बनाएंगे जो बहुत जादा इंट्रस्टिंग है जिनके मिनिंग कम्प्लिटली चेंज हो जाएंगे पूरी वीडियो को एंड तक देखना है साथ ही कर अभी तक आप हो मारे टेलेग्राम गुप से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाएए और आपको बता दू मैं पोकन की जो सरीज है वो एजट इस चलती रहेंगी उसमें मैं पहला वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ कल आपको सेकंड डे का सेकंड वीडियो मिल जाएगा वो आप कंटिनियस देखते रहे उसके साथ साथ जो भी हमेरी grammar पर best video से वो भी आपको आप मिलते रहेंगे आपको सारी चाहिए clear हो रहे हूँगी आपको कैसे इंग्लिश लरन करना आपके हर एंगल से support करने के रहे हमलोग आपके साथ है हमलोग इस वीडियो इसटार्ट करते है लटस स्थार्ट द वीडियो जब use होती है तो वो एक different adverb का रूप ले लेती है जो different meaning को carry करता है अब आपको मैं आज बताने वाला हूँ कि here के साथ मैं आपने लगाया in तो आपका एक नया adverb बना जो बना है आपका here in अब यह जो here in आपका बना है इसमें हम लोग देखते हैं कि इसका use हम लोग के से करेंगे तो here in को हम लोग use करेंगे कि जिसे माल लो आपको कोई sentence बना रहा है और आप ने कहा आप जिसे माल लो आपने एक cell phone बुलवाया और cell phone जो आपने मंगवाया online तो उसके साथ में जो उसका box आया वो box इसमें आपको देखने को मिलेंगे तो इसमें आपको काफी जादे difficulties आएंगे कुछ तरह तरह की चीजिए इसमें आपको देखने को मिलेंगे यह इन आपको कोई problem नहीं होगी यह इन इंड बिगनिंग आप देखने के शूरू में यूस करना है और इसका मिनिंग जो होगा इसमें शिंपल सा वर्ड़ कोई जादा तफ नहीं है नेक्स हम लोग देख रहे हैं यह टू यह टू की बात कर रहे हैं हम लोग तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको where to बताया था where to मतलब हमने देखा था जहां तक के sense में तो ऐसे ही देखो here to का मतलब आपका निकल रहा है यहां तक के sense में याद रखीगा आपको मैंने जो last time बताया था वो बताया था where के साथ में to लगा कर where to जिसका मतलब हो रहा था जहां तक यहां पर हम लोग here के साथ में to लगा रहा है जो meaning दे रहा है किसका यहां तक और अभी आगे मैं आपको एक बताऊंगा there t-h-e-r-e there के साथ में to लगा कर तो वो बनेगा वहां तक तो आप यह थोड़ा सा याद रखे कि to जहां लग जाता है तो to जो है तक के sense में meaning उसका दे रहा होता है where to जहां तक here to यहां तक और there to वहां तक बहुत जल्दी में इस पर भी वीडियो लेकर रहा हूँगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा there to कैसे use होता है there after कैसे use होता I have understood here to ओके यहां तक तो मुझे समझ में आ गया यहां तक आपने lead किया अब मैं lead करूँगा here to you have lead but now I will lead अब मैं जो है वो lead करूँगा now I will lead अब मैं lead करूँगा यहां तक आपने lead किया lead करना मतलब होता है नहतरुत करना lead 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 इसके second form lead third we lead यहां तक आपने lead किया है अब मैं lead करूँगा मैं नित्रतू करूँगा मैं आगे ले कर जाऊँगा इस चीज़ को so that is here to here to मतलब क्या हो जाता है यहां तक और भी काफी सारे example यहां तक के ले सकते हैं यहां तक आपको काम को complete करना है you have to complete the work here to उसके बाद मैं करूँगा after that I will do it तो इस तरीके से आप काफी सारे sentences में जहां भी यहां तक आएगा आप use कर लेंगे और यह concept आप याद ही रखना to बाला where to, here to, there to where to, जहां तक, here to, यहां तक there to, वहां तक there to आगे देखेंगे next आप लोग देखेंगे इस्ट्वेंट्स after year के साथ after लगाओ year after, अब से right अब से, year after मतलब अब से अब से मतलब इसके बाद से अब से में लीड करूँगा यह देखें यहां तक आपने लीड किया ता में लीड करूँगा तो year to you have lead but year after I will lead यह लोग दोनों आपके आगे है year to you have lead but year after I will lead मतलब यहां पर आपको year to भी यूज हो गया है year after भी यूज हो गया है एक ही सेंटेंस में दोनों आपके adverb जो यूज हो गई है year to you have lead यहां तक आपने network lead किया था year after I will lead year after I will lead मतलब इसके बाद अपसे मैं lead करूँगा अपसे कोई भी वहां नहीं चाहेगा year after no one will go there अपसे कोई भी भूका नहीं मरेगा year after no one would die with star अपसे कोई भी उसकी मदद नहीं करेगा year after no one will help him तो इस तरीके से अपसे के sense में आप बहुत सारे sentences इसमें बना सकते हैं, जिसका मतलब क्या होता है, अपसे के sense में, next आपको मैं लेकर चल रहा हूँ, here of, ठीके, ode F लगा है हमने, here of, here of मतलब होता है, इसका, अब यह इसका किस sense में, यह किसी particular area को लेकर चलते हैं हम लोग, ठीके, जगह की जब आप क्या करोगे, what will you do, here of, ठीके, बैसे तो याद रखना है, इसके sense में हम लोग क्या use कर सकते है, with it, अब इसका क्या करोगे, तो हम क्या बोलेंगे, what will you do with it, अब इसके साथ क्या करोगे, अब यह जो here of है, यह भी उसी का मतलब दे रहा है, जो मतलब किसका दे रहा है, आ रहा है, तो confuse आपको होना नहीं है, simple सा मिनिंग है, इसका, इसका, इसका आप क्या करोगे, इसका, here of, इसका हम लोग कुछ अच्छे sense में use करेंगे, we will use in some good sense, here of, right, तो here of हो गया आपका, इसका, थोड़ा सा अलग strange मिनिंग को दे रहा है, next आपको मैं लेकर चल रहा हूँ, here to four, अब अब देखेंगे, here, two and four, इसके साथ तो भी यह दो अलग-अलग proportions एड़ हुई है, एक two भी और दूसरा four भी, यहां से आगे, मतलब यहां तक की काम का प्लेड होगा है, इससे आगे, और यह जो था हमने, वो था अब से, यह था यहां से आगे, यहां से आगे, य या फिर आप बोल सकते हो, you have to speak here to four, right, अब से, यहां से आगे, आपको बोलना है, यहां से आगे, आपको लिखना है, यहां से आगे, आपको लिड करना है, यहां से आगे, आपको लीड करना है, ठीकिए, यहां से आगे, मैं लीड करूँगा, जो भी आप sentences बनाना चाहते ह आपको simply year to four का use करना है simple simple words से मैं चाहता हूँ एक दो बार तीन बार आप लोग जो इसके practice करोगे तो आपके routine में जाएंगे क्योंकि हम जब लोग magazines, newspaper या किसी प्रकार कभी को text English में read करते हैं and when we find all these things then we are confused कि यह क्या है तो तुरंद हम लोग dictionary में फिर search करते हैं कि इसका मतलब क्या है फिर उसको one note करते है so I am just telling you some tricks कि आप लोग tricks से याद करो इससे पहला मैंने आपको where वाला बताया था अब मैं here वाला बता रहो इसके बाद मैं there वाला पढ़ाऊंगा right तो here, where and there के साथ में कुछ preposition add करके आप कुछ नई adverbs prepare करते हैं जिनका meaning कुछ इस तरीके से निकलता है जो आपको पता होना चीए got it क्योंकि यह कहीं के spoken में use होते हैं चली मैं next आपको लेकर चल रहा हूं here about अगर आपको याद हो तो मैंने आपको where about भी पढ़ाया था ओ on where about be here about की तरह where about मतलब होता है जहां कहीं भी मतलब उसके आस पास की जगह की हम बात कर रहा है और यह here about का मतलब क्या हो रहा है यही pass में ठीक है यही pass में here about there is a garden यह पास में गार्डन है जिसे आपने का जा रहा हो तो मैं कही नहीं यह पास में गार्डन हम गूमने जा रहा हूं no no I'm not going anywhere here about there is a garden I'm going there for wondering okay यह पास में एक स्कूल है जहा मैं पड़ता हूं here about there is a school here about there is a school here there is a school here about I study there study there यही पास में कि स्कूल है मैं वहीं पड़ता हूं तो यह इस तरीकिस देखिए आपका here about use होता है आप इसमें as भी लगा सकते हो ठीगे न here about and here abouts दोनों का मतलब वही होता है यही पास में आप as लगाएंगे तो भी वह वही मिनिंग देगा और नहीं लगाएंगे तो भी वही मिनिंग देगा so don't confuse राइट चले नेक्स में आपको लेकर चल रहा हूं here with here with मतलब होता है इसके साथ ओके आप एक speech दे रहे हैं मैंने इसके साथ और क्या आप कर सकते हैं you are delivering a speech so with a speech here with what you can here with what you can give additional इसके साथ और क्या क्या आप कर सकते हैं here with what you can here with what you can write इसके साथ और क्या लिख सकते हैं मतलब और क्या क्या लिख सकते हैं आप कुछ नया कुछ इनुवेटिव आप और क्या कर सकते हैं तो उस sense में आपका here with use होता है जो simple meaning को क्यार कर रहा है here with इसके साथ ठीके जिसमेंगा I have bought a cell phone and here with I will also buy a laptop ठीके मैंने एक cell phone खरीद लिया है and here with I will also buy a laptop मैंने एक cell phone तो खरीद लिया है अब इसके साथ में मैं एक laptop भी पर्चिस करूंगा लैप्टॉप भी खरीदूगा तो here with इसके साथ में कुछ इस तरीके से आपका यूज होगा एक बार हम सभी का revision करते हैं ध्यान से देखेंगे हैं tough नहीं easy है here in it's made it's made what is different here in what is different here in here to यहां तक here to you have spoken now I will speak यहां तक आपने बोली आप मैं बोलूंगा hereafter अबसे अबसे आपको चुप रहना है hereafter you have to be quiet you don't have to speak anything now I will speak here of iska what about here of iska kya iska भी कुछ करो think about it here to four यहां से आगे here to four I will lead यहां से आगे में लीड करूंगा here about yeah yeah past me here about there is a garden I will go there for one drink here about there is a college where my sister studies right to this तरीके से ऐसे here with इसमें इसके साथ sorry here with what you give me इसके साथ आप मुझे क्या दोगे जिसे आपने कुछ खरीदा कुछ उसमों उफर चल रहा है तो आपने मांगा अपने आपने शॉप की पर से कहा what will you give me here with right to here with mother with it in in short you can say अब याद रखीगा ऐसा नहीं कि मतलब इनी वर्ट को आप यूज करना है और generally याद रखीगा हम लोग इनको यूज नहीं करना है हम लोग different word use करते जिसमें आप मुझे इसके साथ क्या देंगे what will you give me with it we don't say what will you give me here with but actually we should use here with so that it cause some sort of different meaning and different impression on others he know this guy is having good knowledge about the language English you know so a part of the city of the handrake एक दो बार तीन चार बार आप जब इसको learn करेंगे दो तीन चार बार बोलेंगे तो अपने आप आपको याद हो जाएंगे कोई tough नहीं easy है ज़्यादा ज़्यादा practice करेंगे अपने आप सारी चाहिए आ जाएंगे हमारा 10 days का spoken session चल रहा है अगर आप में से assessment जिनको नहीं बता है तो यह जो latest video upload हो रहा है miss मत करो सारे videos देखो ज़्यादा ज़्यादा अपने आपको improve करो हम आपके लिए best दे रहा है आप सिर्फ और सिर्फ एक help करिए कि video को like करिए और अपने friends circle के साथ में share करिए hope friends video अच्छा लगा इसे like करें और share करना ना भूले thank you so much